क्वेश्चन पढ़िए आपके सामने है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने। हालाँकि मैंने नोट्स के अंदर टेन ईयर के अंदर एक सिस्टमेटिक अप्रोच फॉलो किया, वही एग्जाम में फॉलो करना है। यहाँ पे मैं तोड़ तोड़ के इस सवाल को करूँगा ताकि आपको समझ में आ जाए, हर पॉइंट को अलग अलग लेके चलेंगे। कहता है सर एस एक रेजिडेंट है इंडिया का, इसने परचेज किया था हजार अनलिस्टेड इक्विटी शेयर एक सौ तिरपन का, तो परचेज हजार अनलिस्टेड शेयर, तो अनलिस्टेड शेयर के अंदर इंडेक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा? मैंने कहा था शेयर्स के ऊपर आपको इंडेक्सेशन नहीं मिलता। कौन से वाले शेयर? लिस्टेड वाले पे। अगर अनलिस्टेड हुआ तो, तो, तो मिलेगा सर इंडेक्सेशन, बड़ी सीधी सी बात है। और एट द रेट कब खरीदा सर? पच्चीस दस दो हजार तीन में। कहता है इसको खरीदने के बाद दो परसेंट का ब्रोकरेज भी दिया, यानी सर टोटल इसकी कॉस्ट जो आई ना मेरे लिए वो आ गई एक सौ तिरपन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी थ्री ये आ गया। इसके ऊपर मैंने ब्रोकरेज दिया होगा, और सर ब्रोकरेज कितने परसेंट दिया? दो परसेंट, दैट इज हमारा तीन हजार साठ रुपए, है ना। और टोटल हमें कितने का पड़ गया होगा? तीन एक लाख। पहले यहाँ तक देखिए, मैंने पूरा क्वेश्चन पढ़ा नहीं है, सिर्फ मैंने यहाँ तक को कर दिया है। ये समझ में आया पहले बात? धीरे धीरे करेंगे क्योंकि इस क्वेश्चन में काफी कुछ है।
कहता है कि एक एक दो हज़ार आठ में, एक एक दो हज़ार आठ में इसे बोनस मिला allotted 500 share by the company on the basis of share every two share held. यानी कहने का मतलब है सर एक एक दो हज़ार पाँच में कंपनी ने बोनस दिए और बोनस कितने दिए? तो एग्जामिनर ने बता दिया 500। कई बार तो एग्जामिनर बताता ही नहीं, बोलता कि हमने बोनस दिए हैं, कितने बोनस बनेंगे आप निकालिए। तो यहाँ पे 500 बता दिया और साथ के साथ ये भी बता दिया दो जिसके पास थे उसको एक दिए। तो सर आपके पास बेसिकली हजार थे, तो हजार आपके पास दो शेयर थे तो एक तो डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो आपको 500 ही मिलने चाहिए। तो एग्जामिनर ने ये बता दिया आपको। पहले सबसे पहले बताइए, थोड़ा थोड़ा मैं बातें भी करता जाऊँगा कि बोनस शेयर के अंदर cost of indexation, sorry cost of acquisition, कई बार मैंने बोला कि निल लेना है और कई बार मैंने बोला कि एक्चुअल लेना है। अगर 2001 से पहले है तब तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेंगे, अगर 2001 के बाद है तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नहीं लेंगे। यही सीखा है हमने। तो सर इसका मैं ट्रीटमेंट अलग करूँगा, बिल्कुल एक अलग से सेपरेट क्वेश्चन मान के, और इसका ट्रीटमेंट मैं एक अलग से सेपरेट क्वेश्चन मान के करूँगा। अट्ठाईस दो दो हजार को given a right acquire thousand share. Sir अट्ठाईस दो दो हजार इक्कीस में इसे राइट इशू मिला और बोला लो आप हजार शेयर ले लो। अब इसने जितने खरीद लिए वो देखते हैं, और इसे जो दिया गया वो दिया गया सर आपको सस्ते में देंगे हम साठ रुपए में, आपको सस्ते में ऑफर किया जा रहा है और साठ रुपए में। कहता है ही एक्वायर फिफ्टी परसेंट राइट। इसने क्या करा, राइट जितना भी था हजार, इसमें से पचास परसेंट एक्वायर कर लिया, दैट इज पाँच सौ। And the right offer and sold balance of right sum, बाकी का जो फिफ्टी परसेंट इसका राइट था इसके पास लेने का, इसको इसने बेच दिया कितने का, पचास हजार। यानी राइट इशू पाँच सौ वाले तो इसने खरीद लिए सर साठ के हिसाब से, दैट इज थर्टी थाउजेंड का, और बाकी का इसने पचास हजार रुपए का बेच दिया। तो जो ये वाला बेचा है इसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा बताओ देख के रजिस्टर में। जो राइट इशू बेचा है उसने अपने राइट जो बेच दिए उसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा?
इसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगा निल। यही इसलिए मैंने वो चार्ट बनवाया था, आपको याद हो तो। मैंने सर देखिए, अगर अनलिस्टेड शेयर हुआ, नहीं यहां बताया था, अदर शेयर्स के केस में राइट इशू हुआ तो रिनाउंसर अगर बेचता है तो उसके लिए क्या होता है, हमारा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल माना जाएगा। चलिए आगे कहता है ही सोल्ड ऑल शेयर 2022 में, तो मुझे कोई बच्चा बताएगा इसके पास टोटल शेयर कितने हो गए? हजार पहले के थे, 500 बोनस मिले थे और 100, सॉरी 500 और लिए। देखो 500 बोनस वाले, 1000, 1500 और ये भी 500 मैंने खरीदे थे, दैट इज 2000। ये राइट इशू कब मिला था हमें? ये मिला 2021 में। और हमने सारे शेयर कब बेच दिए? 2000, कहता है कि ही सोल्ड ऑल शेयर 2022 में, एक साल से कम या एक साल से ज्यादा लगा टाइम। राइट इशू को कंपेयर करो, 2021 में मिला है कब? फरवरी में, और बेच दिया आपने कब? जनवरी में, और 20 तो कम ही है। तो ये शॉर्ट टर्म मानेंगे लॉन्ग टर्म मानेंगे? शॉर्ट टर्म। ये सारी बातें भी याद रखना होगा। तो इस पे इंडेक्सेशन मिलेगा नहीं मिलेगा? शॉर्ट टर्म पे तो इंडेक्सेशन शेयर, इस वाले शेयर्स पे है इंडेक्सेशन, लेकिन शॉर्ट टर्म पे नहीं है। कहता है 460 रुपए में बेच दिया, कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन इंडेक्सेशन आपको फर्दर गिवन है, और compute the capital gain and tax for assessment year 22-23, assume the income from other source भी इसका 31 का है। तो पहले मैं शेयर्स वाले का टुकड़े कर लेता हूं, यानी सर <coughs> इसका करने के लिए सारा का सारा शेयर बेचा है इसने 460 में, तो मैं इसको अलग बेचूंगा 460 का, इसको अलग बेचूंगा 460 का, इसको अलग बेचूंगा 460 का, हर किसी को अलग अलग करूंगा। तो कितने पार्ट में बांट दूंगा? एक, दो, इसके लिए तीन और फ्री वाले के लिए चार। इसकी कैलकुलेशन मैं कितने हिस्से में करूंगा? चार में। पहले पार्ट में सर सेल, सर सेल होगा यहां पे हजार इंटू में 400, दैट इज कितने हो गए 460, या minus cost of acquisition. Sir इसको कितने का खरीदा था? 156,060 इंटू में 317 डिवाइडेड बाय, खरीदा कब था, डेट भी लिखा है 2002 और सॉरी 3 और 4, और सर 3 4 का क्या है? तो पहले आप इसका बता दीजिए क्या आता है।
बताइए फोर फाइव सर ये आ गया लॉन्ग टर्म capital gain कितने का? Five zero five three eight, अरे ये बहुत ज्यादा हो गया तो माइनस करना है ये तो छह हजार, छह हजार। पहला केस मैंने कर दिया आपके लिए, किसी को दिक्कत? फर्स्ट केस क्लियर है। सेकंड केस इसी के नीचे कर लेते हैं। अब बोनस के लिए, तो बोनस वाला जो सेल हुआ है वो 500 शेयर बेचा तो भैया 460 में ही है ना, तो कितने आएँगे? माइनस करेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और ये होगा, देखिए एक ये हिस्सा हो गया। अब राइट इशू को करना है। राइट इशू में भी दो पार्ट करेंगे, एक जो कि राइट बेचा है उसके लिए और एक जो राइट इशू शेयर्स खरीदा था उसको भी उसने बेच दिया। अगले पेज पे चलते हैं। राइट इशू वाले को सर सेल सर 500 शेयर और 460, तो 2 lakh less cost of acquisition. Indexation कर दे क्या? नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि शॉर्ट टर्म कितने का लिया था, दैट इज तीसरा केस। चौथा पार्ट फिर से राइट इशू बेच देते हैं। सर सेल कितने का किया था राइट इशू? सर इसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लोगे क्या? तो ये कितने का हो गया? इसने बोला टैक्सेबल capital gain बताइए और टोटल कितना टैक्स लगेगा, टोटल इनकम भी बताइए। तो capital gain से तो इनकम ये हो गया, सबको जोड़ देंगे। यानी अगर सर हमें इसका टैक्सेबल इनकम निकालना हो, चलिए sir, long term capital gain पहले नॉर्मल शेयर से सर आपने बताया इकतीस सौ सैंतीस, नहीं इकसठ सौ सैंतीस प्लस बोनस वाले से भी हुआ, बोनस वालों से दो तीस, टोटल हो गया ये वन, फिर थ्री क्यों आएगा? S T C G right issue से, राइट इशू से सिक्स के बाद है, राइट इशू से सर, राइट इशू से पहले से दो लाख और जो उसने राइट बेचे हैं उससे सर पचास, कितने आ गए? और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स, तो सवाल में देखेंगे लास्ट में कहता है कि अदर सोर्स से इनकम एक तीस है तो वन थर्टी। पहले यहाँ तक देखिए किसी को कोई डाउट। फिर टोटल इनकम जिसको हम ग्रॉस टोटल इनकम भी कह देते हैं, करिए प्लस छह लाख। पहले यहाँ तक देखिए किसी का कोई डाउट। क्वेश्चन का फुल फॉर्मेट दिखा देना, मैं समझा नहीं क्या कह रहे हैं ये बच्चे।
इकसठ अड़तीस है, मैंने सैंतीस ले लिया। अब बच्चे कुछ कुछ कह रहे हैं यहाँ पे, ये अड़तीस है क्या? अरे तो चिंता मत करो, एक रुपए तो होगा इधर उधर। चलो, मेरा मेन पर्पस था सर इस क्वेश्चन में कॉम्प्लिकेशन है। देखो एक तरफ हमारा बोनस को भी ध्यान देना है, एक तरफ राइट को भी देना है और राइट, इस तरीके के सवाल भी आने के चांसेस ज्यादा होते हैं शेयर्स वाले में। तो शेयर्स वाले के अंदर आपको ध्यान रखना है, यहाँ शॉर्ट टर्म का भी आपको ध्यान रखना है, लॉन्ग टर्म का भी ध्यान रखना पड़ा, ठीक है। तो ये पूरा क्वेश्चन था जो कि हमने किया। टैक्स लाइबिलिटी बोला है तो इसके अंदर एक तीस था ना इनकम, इसका टैक्स लाइबिलिटी निकाल दे, निकाल के बता दूं ना बता, यहाँ पे समझा दूं, यहीं समझा देते हैं इसका टैक्स लाइबिलिटी। सर देखो आपकी इनकम ये बन रही थी total, long term capital gain पे ट्वेंटी परसेंट ले लिया इन्होंने सीधा। याद है लॉन्ग टर्म कितना था? दो छत्तीस, कहाँ था सर दो छत्तीस दिखा दो आप, दो छत्तीस एक सौ अड़तीस एल टी सी जी, उस पर कितना लगेगा लॉन्ग टर्म पे सीधा? तो इसलिए पिछले वाले सवाल में मैंने बोला भैया आप बीस परसेंट तो मानो, तो इस पे सीधा कितना लग गया सर? बीस परसेंट। समझ में आया? अब बाकी शॉर्ट टर्म पे ना हमारा बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट के साथ लगता है, वैसे पंद्रह परसेंट होता है लेकिन बेसिक एग्जेम्पशन। अब टोटल इनकम अगर इसमें से ये इनकम अगर आप बाहर निकाल दो तो आपके बचे इन, ये इनकम, इस पे से ढाई लाख रुपए आपका एग्जेम्प्ट और प्लस एक तीस, तो एक तीस के ऊपर आपका लग गया पांच परसेंट, दैट इज ये, और आपका ये और सेस लग के ये आंसर आ गया। करके बता दूं, हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। सर मेरी बुक में क्वेश्चन में वैल्यू अलग है। हाँ कोई बात नहीं, वैल्यू अलग हो सकता है। आप कॉन्सेप्ट देखिए, देखिए कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हमारी बुक में क्वेश्चन वैल्यू अलग है, कोई बात नहीं है, सामने मैंने क्वेश्चन तो दिखाई दिया, आप इसके हिसाब से समझिए। और जिसके बुक में वैल्यू अलग है अच्छी बात है, आप दोबारा करके उसको अपने आप से चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत? सर अगर ढाई लाख एक रुपए हो तो क्या टैक्स लगेगा? बिल्कुल एक रुपए पे लगेगा, लेकिन एटी सेवन ए बचा लेगा आपको, वो जीरो कर देगा। पांच लाख तक जीरो है कहने के लिए। सर शॉर्ट टर्म वाला टैक्स लाइबिलिटी बता दो, चलो बता ही देते हैं एक बार।
टैक्स लाइबिलिटी सर यहाँ पे दो तरीके का इनकम है, छह लाख सोलह हजार एक सौ अड़तीस, इसके अंदर दो तरीके का इनकम है, एक एलटीसीजी, एक एसटीसीजी और एक हमारा और है जो कि मैंने अलग-अलग कैटेगराइज कर रखा है। सर इसके ऊपर क्या कहा गया कि बीस परसेंट टैक्स लगेगा और नथिंग। मैं हर बार यही कह रहा हूं, पिछले सवाल में कोई और इनकम नहीं था, इसलिए बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट मिल गया इसे। इस वाले में तो हमारा अलग से इनकम है ना, भले ही शॉर्ट टर्म capital gain है, तो अब इसे बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट का फायदा <coughs> नहीं मिलेगा। इसका मतलब था सर ढाई लाख का बेसिक एग्जेम्पशन मिलता है, बल्कि इसका देखा जाए इन दोनों इनकम को जोड़ दिया जाए तो ढाई लाख और प्लस एक तीस, अगर दोनों को जोड़ दिया तो तीन लाख अस्सी हजार तो वैसे ही आ रहा है। हाँ, इन दोनों को इनकम को भी अगर हम जोड़ देते और बनता मान लो दो चालीस, तो हम यहां से दस हजार माइनस करके बाकी पे बीस परसेंट लेते हैं। यानी आपको गवर्नमेंट कह रहा है कि आप ढाई लाख रुपए अवेल कर लीजिए, जैसे मर्जी करना है। यहां पे ढाई लाख था आपका बेसिक एग्जम्पशन खत्म, यही कर गया। तो इसलिए आपका पहले हम इसके ऊपर टैक्स निकालेंगे, तीन अस्सी पे अलग और उस पे अलग, तो up to two fifty nil, balance, balance बचा कितना, टू फिफ्टी माइनस करोगे तो, और एक तीस पे बनेगा at the rate five percent, that is पैंसठ सौ। अब इसका निपट गया। अब भाई लॉन्ग टर्म capital gain आ गया, तो आपका एल टी सी जी पे सीधा कहता है बीस परसेंट, तो दो छत्तीस ट्वेंटी परसेंट कितना आ रहा है बताओ, कैलकुलेट कर लो। हम्म, four seven two two, sir total कर लीजिए, कितने आ गए, सैंतालीस पांच बावन तिरपन सात सौ। अब इसे प्लस कर देंगे, हायर एजुकेशन सेस चार प्रतिशत, कितने, two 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 one four nine, plus कर दीजिए पचपन हजार आठ सौ। वही चीज अब समझ में आया, जिसको थोड़ा बहुत भी डाउट था क्लियर हो गया क्या है कहानी।
अदर सोर्स जुड़ गया ना इसमें इकतीस, तो जब मैंने यहाँ पे काउंट किया है 130, तो अदर सोर्स तो ऑटोमेटिकली आ गया था हमारा। यही बातें आपको यहाँ सॉल्यूशन में कहा गया है कि इस तरीके से हमने निकाला है, सिंपल सी बात है, ठीक है। मैं और सवाल को अगर देखूँ तो पांचवा सवाल जो कि बड़ा सिंपल है, तो मैं आपको तेरह क्वेश्चन है जिसमें से हमने ऑनर्स के आज कितने क्वेश्चन देख लिए, दो देखे, तीन देखे, तीन देख लिया आज। अच्छा एक वो भी किया था एसडीवी वाला ना, तो तीन क्वेश्चन देख लिए, तो वो एक तो हटाई दो, वो तो पेपर के अंदर था, तो हमने दो क्वेश्चन देखे तेरह, अभी बच गए इसके कितने, ग्यारह। तो ये ग्यारह क्वेश्चन होमवर्क में रहेगा, आपने ट्राई करना है। तो मैं इसका पीडीएफ या क्वेश्चंस मैं अपलोड कर दूँगा, तो ग्यारह क्वेश्चन आपका रहेगा होमवर्क में। जो ऑनर्स के बच्चे हैं उनको तो टेन ईयर में मिल जाएगा, वो पीडीएफ का इंतजार नहीं करेंगे। जो अदर यूनिवर्सिटी के या फिर प्रोग्राम के बच्चे वो पीडीएफ का वेट करेंगे। प्रोग्राम वाले सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट हो चुके हैं मेरे ख्याल में, ऑलमोस्ट, हाँ। तो प्रोग्राम वाले capital gain के प्रोस्पेक्टिव देखो, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहता हूँ कि आपका सिलेबस हो गया डन। अब मैं capital gain का अलग से रिकॉर्डिंग करूँगा एक्स्ट्रा पार्ट के लिए, फिफ्टी सी है या फिर आपका स्लम सेल है या कुछ और छोटी-छोटी सी बातें हैं जो मुझे लगता है कि आपको रियल लाइफ में पता होना चाहिए, अलग से मैं वीडियो बना दूँगा। तो मेरे हिसाब से आप सभी को ये बातें समझ में आ गई होगी और क्लियरिटी भी होगा। तो सर अगली क्लास में क्या करेंगे, जो तेरह क्वेश्चन है, यानी अगली क्लास कब है, कल, कल वाली क्लास में जो भी तेरह क्वेश्चन है पहले तो हम इसका डाउट लेंगे। तो सभी बच्चे जितने बच्चे हैं डाउट लेके आएँगे अगली क्लास में, यानी कल। पहले तो डाउट लेंगे, डाउट लेने के बाद कोई थोड़ा समय बचेगा तो हम स्टार्ट करेंगे PGBP, chapter profit business gain, PGBP start करेंगे हम कल। सर मेरी बुक में लॉन्ग टर्म में क्वेश्चन में टेन परसेंट टैक्स लिया है, पहले टेन परसेंट हुआ करता था, अब रिवाइज हो गया है शेयर्स पे, पहले हुआ करता था तो पुरानी बुक में अपडेट नहीं हुआ होगा। डिडक्शन की वीडियो डिडक्शन वाले चैप्टर में मिलेगी आपको, जिसको नोट करना है नोट कर लीजिए, कुछ बच्चे कह रहे थे।